अस्सलामुअलैकुम। पहली जमात हिस्सा अव्वल। उन्वान सफ़ाई में हमारी मदद कौन करता है? Who helps to clean? बच्चों, आपको इस तस्वीर में बहुत सारी चीज़ें नज़र आ रही हैं। हमें इसमें से वो चीज़ें तलाश करनी है जो हमारी सफ़ाई में मददगार है। तो चलो हम वो चीज़ें तलाश करते हैं। तस्वीर में हमें ब्रश और टूथपेस्ट दिखाई दे रहा है। ये हमारे दांत साफ़ करने के लिए काम में आता है। तो ये हमारे जिस्मानी सफ़ाई के लिए मददगार चीज़ है। अब हम और तलाश करते हैं कि हमारे लिए सफ़ाई में कौन सी चीज़ें मददगार है। ये है साबुन। बच्चों, साबुन हमारे नहाने के लिए काम में आती है। इससे हमारे जिस्म की सफ़ाई होती है, इसलिए ये हमारी जिस्मानी सफ़ाई के लिए मददगार चीज़ है। बच्चों, ये है तौलिया। तौलिए से हम नहाने के बाद अपने जिस्म को साफ़ करते हैं, खुश्क करते हैं। तो ये भी हमारे लिए सफ़ाई में बहुत मददगार चीज़ है। ये है कंघा। कंघा भी बहुत काम की चीज़ है। इससे हम बाल संवारते हैं। ये भी हमारे जिस्मानी सफ़ाई में बहुत मददगार चीज़ है। बच्चों, ये है आईना। आईने में हम देखकर अपने आप को संवारते हैं। ये भी हमारे लिए सफ़ाई में मददगार चीज़ है। ये है रुमाल। रुमाल से हम नाक साफ़ करते हैं, हाथ साफ़ करते हैं। खांसते वक्त मुँह पर रुमाल रख लेते हैं। तो ये भी हमारे लिए बहुत ही सफ़ाई में मददगार चीज़ है।
ये है नील कटर। नील कटर से हम नाखून तराशते या काटते हैं। अक्सर हमारे नाखून बढ़ जाते हैं तो हम नील कटर के ज़रिए ही अपने नाखून काट कर अपने हाथ साफ रखते हैं। तो बच्चों, ये भी हमारे जिस्मानी सफाई में बहुत मददगार चीज़ है। बच्चों, ये है हैंड वॉश। जब हम खेल कूद कर आते हैं तो हमारे हाथ बहुत गंदे होते हैं तो हम इस हैंड वॉश के ज़रिए ही अपने हाथ साफ करते हैं। खाना खाने से पहले भी हम हैंड वॉश के ज़रिए अपने हाथ साफ करते हैं। तो ये भी हमारी जिस्मानी सफाई के लिए बहुत कारामद और मुफीद चीज़ है। अब हम देखते हैं चार्ट में कि और कौन-कौन सी चीज़ें हमारी सफाई में मददगार है। ये है चॉकलेट। चॉकलेट ज़्यादा खाने से बच्चों हमारे दांत खराब हो जाते हैं, इसलिए ये भी हमारी सफाई में मददगार चीज़ नहीं है। अब बचा शॉर्पनर। शॉर्पनर के ज़रिए हम पेंसिल को नॉक करते हैं तो ये भी हमारी सफाई में मददगार चीज़ नहीं है। पेंसिल के ज़रिए हम लिखने का काम करते हैं तो पेंसिल भी हमारी सफाई में मददगार चीज़ नहीं है। आईना, नील कटर, रुमाल, तौलिया, साबुन, टूथपेस्ट, कंघा, ये तमाम चीज़ें हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी में बहुत ही काम आती है, जिससे हमारे जिस्म की सफाई होती है। और ये तमाम चीज़ें हमारे जिस्म की सफाई के लिए मुफीद है, कारामद है और इसे हम रोज़ इस्तेमाल करते हैं। शुक्रिया।